हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए आपका chapter Nazism and the rise of Hitler, जो कि आपका हिस्ट्री का चैप्टर नंबर थ्री है, जिसके आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, आएंगे। आपको इस, आप बस चैप्टर समझना है, चैप्टर की रीडिंग मत करिए। आपको चैप्टर बहुत लंबे लंबे हैं और टाइम आपके पास बहुत कम है। आपका चैप्टर, आपकी एग्ज़ाम ग्यारह तारीख को Social Science का, आपको इस चैप्टर की वीडियोस देख लेनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ लेने हैं और इन्हें अच्छे से पढ़ लेना है, याद कर लेना है। आपका चैप्टर आपके हाथों में होगा और आपको अच्छा स्कोर करने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो आपको अच्छे से वीडियोस को देखना है, समझना है। तो इन क्वेश्चन आंसर में ही हम अपने चैप्टर को भी कवर कर ले रहे हैं। हर चैप्टर में, हर चैप्टर में हमारे साथ यही हो रहा है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट वाज जेनोसाइडल वॉर। तो जेनोसाइडल वॉर क्या है? ये जर्मनी द्वारा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में स्टार्ट करा गया था, जो कि resulted in the mass murder of selected group of innocent civilian of Europe. तो जो इनोसेंट सिविलियंस थे, कुछ सिलेक्टेड ग्रुप्स को इन, अ, मारा गया था, उनका मर्डर करा गया था। नेक्स्ट है second question, what was the impact of first world war on political system of Germany. तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में आपको पता है जर्मनी ने हिस्सा लिया था। अब, अब वॉर होता है तो ऑफकोर्स लड़ाई होती है और बहुत कुछ हारा जाता है, बहुत लोगों की जान जाई जाती है और बहुत सारी चीज़ें। अगर हम हार जाते हैं तो आप पे संधि लगाई जाती है, यानी आपको कुछ पे करना पड़ता है, अपना ज़मीन देना पड़ता है या आपको पद से हटना पड़ता है, पूरा देश किसी के हवाले करना पड़ता है। किसी चीज़ में भी आप हारते हैं तो ऐसे ही होता है। वैसे ही जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब हार गया था हमारा जर्मनी हार गया था, आपको पता है, तो पॉलिटिकल सिस्टम जर्मनी में क्या अफेक्ट हुआ था? तो the abdication of emperor gave an opportunity to parliament parties to request Germany polity. एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन एस्टेब्लिश हुआ था फेडरल स्ट्रक्चर बनाने के लिए। थर्ड क्वेश्चन है, नेम द मेंबर। आपको एक्सिस पावर के मेंबर बताने हैं, तो जर्मनी, इटली और जापान एक्सिस पावर के मेंबर हैं। और एलाइज पावर के मेंबर्स थे इंग्लैंड, फ्रांस एंड रशिया। तो ये एक्सिस पावर थी, ये एलाइड पावर्स थी। अब एक्सिस पावर और allied powers second world war में है, बट सेंट्रल पावर और एलाइड पावर्स वो हमारी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में है। तो सेंट्रल का ही नाम एक्सिस कर दिया, बस ये है। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन है, what refers to the C secret state police of Germany. तो आ, क्या रेफर्स करता था secret state of police of Germany? तो वो गेस्टापो कर रेफर करता था। हाइपर इन्फ्लेशन क्या है? आपको फैक्टर रिस्पॉन्सिबल इस स्टेटमेंट को बताना है, क्या फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है। तो ये एक सिचुएशन जहाँ पे बहुत ज़्यादा प्राइस जो होते हैं हाई राइज हो जाते हैं। इट ऑकर इन जर्मनी। तो ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी में हुआ था due to much printing of currency, यानी करेंसी बहुत ज़्यादा छाप दी गई तो जिससे करेंसी की वैल्यू कम हो गई, करेंसी की वैल्यू हो गई, डिमांड बढ़ गई, तो जो जर्मनी था वो गरीब बन हो गया। नेक्स्ट है seventh question, what was the enabling act which passed by Hitler after he took control over Germany. तो कौन सा इनेबलिंग एक्ट था पास करा गया था हिटलर के द्वारा जब उसने जर्मनी में कंट्रोल करा? तो इनेबलिंग एक्ट जो था वो 1933 में पास हुआ था। इसने हिटलर को सारी पावर्स दे दी थी, साइडलाइन पार्लियामेंट की and the rules by decree, और डिक्री के द्वारा रूल करना। जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज थी, ट्रेड यूनियंस थे, वो बैन हो गए, बस नाजी पार्टी एक अकेली बची। एट्थ क्वेश्चन है, कौन सी ट्रीटीज थी जो कि साइन करी गई एलाइज के द्वारा, allies with Germany after the first world war, यानी एलाइज ने, यानी जो एलाइज कंट्रीज थी, अभी आपने पढ़ा रशिया, फ्रांस और रशिया, फ्रांस, ये सारी एलाइड कंट्री थी। उन्होंने क्या जर्मनी पे संधि थोपी गई? तो उन्होंने वर्सलाई की संधि थोपी उन्होंने, जिसमें उन्होंने बहुत सारी डिमांड करी, वो भी हम पढ़ेंगे। नाइन्थ क्वेश्चन है, what was the tea party pact sign. तो टी पार्टी पैक्ट क्या साइन हुआ था और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? तो ये साइन हुआ था 1940 में जर्मनी, इटली और जापान में। It strength Hitler's claim to international power, और इन्होंने स्ट्रेंथन कर दिया था कि हिटलर की इंटरनेशनल पावर है। नेक्स्ट है टेंथ क्वेश्चन, जो न्यू रिपब्लिक इस्टेब्लिश हुई थी जर्मनी की फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, उसने receive not receive well by its own people, यानी अपने लोगों से उसने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रिसीव नहीं करा। क्यों? क्योंकि जो न्यू रिपब्लिक्स थी वो ट्रीटी ऑफ वर्सलाइज की, आ, आ, क्योंकि उनके पास ट्रीटी ऑफ वर्सलाइज थी, यानी उन्हें संधि थोप दी गई थी। Accepting all the demands of the allies, यानी अलाइज की सारी डिमांड्स मानने के बाद जो पूरा जो रिपब्लिक बनी वो सारा जो आ, नाम था वो उस रिपब्लिक पे छोड़ दिया गया। और उस रिपब्लिक का नाम था क्या था? वाइमर रिपब्लिक थी। उन्हें सारे कष्ट झेलने पड़े। अब वाइमर रिपब्लिक को सपोर्ट किसने करा? सोशलिस्ट ने, कम्युनिस्ट ने और डेमोक्रेट्स ने। Why was the new Weimar Weimar constitution introduce in August 1919? तो न्यू वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूस क्यों करा गया 1919 में? Weak due to availability of too much political party, यानी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी थी। Frequent changes of government and difficulty to establish stability, यानी बहुत सारे चेंजेस थे करने थे गवर्नमेंट में और स्टेबिलिटी को भी डिफ़िकल्ट था कि वो उसे स्टेबिलिटी इस्टेब्लिश कर सके। तो वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन ने इंट्रोड्यूस करा अगस्त में 1919, बिकम वीक, और वो वीक भी हो गई। थर्टीन क्वेश्चन है, what is the term use for German parliament. तो जर्मन पार्लियामेंट के लिए एक टर्म होती है Reichstag, R E I C H, Reichstag होता है, not H stag, Reichstag होता है। फिर है why was the treaty of Versailles hated by Germany. तो ट्रीटीज ऑफ वर्सलाई जर्मनी के लोगों के द्वारा क्यों हेट करी गई? क्योंकि इसमें जो 75% उसका देश का आयरन वो डी मिल और ले लिया गया था और उनसे मिलिट्री भी ले ली गई थी, यानी डीमिलिटराइज हो गया था, यानी सैनिक अब उसमें नहीं रह सकते। नेक्स्ट है फिफ्टीन क्वेश्चन, वाइमर रिपब्लिक में which right was not given to president according to the article 48। तो वाइमर रिपब्लिक में इंस्टॉल कम्युनिज्म नहीं दिया गया था। नेक्स्ट है sixteen question, among whom three party pact which stand Hitler's claim to international power was sign. तो कौन सी टी पार्टी थी जिन्होंने इंटरनेशनल हिटलर को क्लेम कर दिया कि वो इंटरनेशनल पावर है? तो वो जर्मनी, इटली और जापान थी। नेक्स्ट है seventeen question, when did Hitler become chancellor of Germany? तो जर्मनी का चांसलर हिटलर कब बना? 1933 में। What was the free corps? तो फ्री कॉप्स क्या है? ये एक वॉर है, it was a war veterans organisation which help the Weimar Republic to crush the uprising of the worker और सोशलिस्ट। नेक्स्ट है nineteen question, which year is known for the beginning of the Great Depression? तो कौन सा ईयर ग्रेट डिप्रेशन के ईयर से जाना जाता है? तो वो 1929 है। आपको कोई दो प्रोविज़न बताने हैं आर्टिकल 48 के रेफरेंस से जर्मनी में। तो ये it was the president to impose emergency, ये है कि प्रेसिडेंट इम्पोज कर सकता है इमरजेंसी, और it provided powers to president to suspend civil rights, यानी ये पावर्स प्रेसिडेंट प्रोवाइड करता है सिविल राइट्स के, कि वो सिविल राइट्स सस्पेंड कर सके। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, who was assign the responsibility of economic recovery by Hitler? तो किसने असाइन करी थी रिस्पॉन्सिबिलिटी इकोनॉमिक रिकवरी की हिटलर के साथ? तो वो थे हजलमार सचाचत। नेक्स्ट है twenty two question, when did Germany withdraw herself from the League of Nation? तो जर्मनी ने कब विड्रॉल करा था अपने आप को लीग ऑफ नेशन से? तो वो 1933 में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, twenty three, who was the propaganda minister of Hitler? तो प्रोपेगेंडा मिनिस्टर हिटलर का कौन थे? गीबलिस। ट्वेंटी फोर है, Hitler integrated which two nation under the slogan one people one empire and one vote? तो हिटलर ने कौन दो नेशन को यूज़ करा इस स्लोगन के अंदर? तो उसने ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी को इंटीग्रेट करा। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, जो वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन थे उसके कुछ इनहेरेंट डिफेक्ट थे जो कि उसे अनस्टेबल और वल्नरेबल टू डिक्टेटरशिप बना रहे थे। आपको इसे एक्सप्लेन एक्सप्लेन करना है। तो जो सिस्टम था वो proportionally representation made achieving a majority by one party a near impossible task, leading to the rule by coalition. Article 48 ने president gave the president the power to impose emergency, यानी उन्होंने प्रेसिडेंट को पावर दे दी थी इमरजेंसी इम्पोज करे। सो दिस आर्टिकल मिसयूज़ करा गया रूलर के द्वारा। नेक्स्ट है question number 26, where was, तो हिटलर कहाँ बॉर्न हुआ था? और हिटलर ऑस्ट्रिया में बॉर्न हुआ था। Why was the famous enabling act pass? तो ये फेमस इनेबलिंग एक्ट पास क्यों हुआ? तो डिक्टेटरशिप जर्मनी में इस्टेब्लिश करने के लिए ये फेमस एक्ट पास हो गया।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, आपको कोई फोर रेसेस बताने हैं people who considered undesirable for और इंफीरियर इन जर्मनी, यानी लोगों को अनडिजायरेबल कहा गया। आपको कोई फोर रेसेस बताने यानी किन लोगों को माना गया कि वो अनडिजायरेबल है, जर्मनी में रहने लायक नहीं है। तो वो थे ज्यूज, ब्लैक्स, एगैप्सीज और रशियंस, क्योंकि रशियन से नफरत थी तो ये चार जो ग्रुप से इन्हें मना कर दिया था, अनडिजायरेबल माना गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, who were as known as November criminal. अब नवंबर क्रिमिनल्स किन्हें माना जाता है? ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल जो कि मेनली सपोर्टेड करते थे वीमर रिपब्लिक जर्मनी की, उन्हें नवंबर क्रिमिनल्स घोषित कर दिया गया। उनमें से ज़्यादातर थे सोशलिस्ट, कैथोलिक्स और डेमोक्रेट्स। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, व्हाट वाज डेवीज प्लान। तो डेवीज प्लान क्या था? ये एक प्लान था जो कि इंट्रोड्यूस करा गया था अमेरिका में to bail Germany out of the financial crisis which it suffer from first world war. यानी ये एक प्लान था जो कि इंट्रोड्यूस करा था अमेरिका ने कि वो जर्मनी की बेल जो थी, जर्मनी ने जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ट्रीटी साइन करी थी वर्सलाई की, उसे ठीक कर सके आउट ऑफ फाइनेंशियल क्राइसिस, यानी क्योंकि उसे अपने सेवेंटी फाइव परसेंट कोर देने पड़ रहे थे जो कि उसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में मिली थी, सेवेंटी फाइव परसेंट कोर देने पड़ रहे थे मिली और डीमिलिटराइज होना पड़ा था। तो वो दवेज प्लान है जो कि अमेरिका ने उन्हें दिया था कि उसे बेल से छुड़ा छुटकारा पाया जा सके। आपको कोई फोर कंट्रीज़ बतानी है जो कि ऑक्यूपाइड हुई थी या अटैक करी गई थी जर्मनी 1936 टू 1945। तो वो थी रिनलैंड, ऑस्ट्रिया, सदरलैंड और पोलैंड। नेक्स्ट है question number thirty two, why were the Jews classified as undesirable by Nazis. तो नाजीज के अकॉर्डिंग ज्यूज़ को अनडिजायरेबल क्यों कहा गया? तो ज्यूज़ जो थे वो अनडिजायरेबल थे because they had been stereotyped as the killer of Christ and usurers, क्योंकि वो स्टेट्रोपाइट्स थे और वो क्रिस्ट के किलर थे, यूजर थे, तो ये इसलिए माना गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, which science was introduce to justify Nazi idea of race. तो कौन सी साइंस इंट्रोड्यूस करी गई थी नाजी के आइडिया को रेस करने के लिए? तो वो थी racial science. Question number thirty four है, to whom did Mahatma Gandhi had written a letter for international peace. तो इंटरनेशनल पीस के लिए किस लिए आ, किसको महात्मा गांधी ने लेटर लिखा था? तो वो हिटलर को लिखा था। नेक्स्ट है question number thirty five, Nazism become a mass movement during the Great Depression period. Nazism एक मास मूवमेंट बन गया था एक बहुत ज़्यादा डिप्रेशन वाले पीरियड में। आपको इसके रीज़न बताने हैं इस सेम के लिए। It was during the Great Depression that Nazism become a mass movement. बहुत ज़्यादा डे ग्रेट डिप्रेशन के साथ साथ जो Nazism था वो एक मास मूवमेंट बन गया। The depression had a severe impact on economy of Germany. जो डिप्रेशन था वो एक बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा था जर्मनी की इकोनॉमी में। मैनी बैंक्स, बहुत सारे बैंक्स कोलाप्स्ड हुए, बिजनेस शट हो गए, शट डाउन हो गए यानी बंद पड़ गए, वर्कर्स ने अपनी जॉब खो दी and middle class was threatened with destination, और कुछ लोग भुखमरी के द्वारा मारे गए।
इस सिचुएशन में जो नाजी प्रोपेगेंडा था वो एक अच्छा फ्यूचर लाने के लिए, यानी एक hopes for a better future, एक वही पार्टी बची थी, ये लोगों को अब अच्छा भविष्य दिखा रही थी और लोग डिप्रेशन में थे तो उनकी बात भी मानते गए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, वो was the founder of Nazi party. तो नाजी पार्टी के फाउंडर कौन है? हिटलर है। आपको होलोकास्ट डिफाइन करना है तो these were Nazi killing operation which are carry out to kill the Jews. ये नाजी किलिंग ऑपरेशन है जो कि कैरिड आउट होते हैं ज्यूज़ को मारने के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, when did Japan attack Pearl Harbor? तो पर्ल हार्बर जापान ने कब अटैक करा था? नाइन दिसंबर नाइनटीन फोर्टी वन। आपको डेट याद होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, what was the reason for entry of US in world second world war? तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एंटर करने का क्या रीज़न था? क्योंकि जापान ने बॉम्ब पर्ल हार्बर, क्योंकि जापान ने पर्ल हार्बर पर बॉम्ब फेंकने की चेतावनी दी थी। नेक्स्ट है fourteen question, which incident mark the end of the second world war? तो कौन से इंसिडेंट ने मार्क हो गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर का एंड है जिसमें? तो वॉर मई नाइनटीन फोर्टी फाइव में एंड हुआ था, हिटलर हार गया था। यूएस ने क्या करा था? एटम बम फेंक दिया था हिरोशिमा और नागासाकी जापान में, जिससे वहाँ पे अभी भी आज भी जो वहाँ पे लोग जो बच्चे पैदा होते हैं वो भी ज्यूज़ होते हैं, यानी थोड़े विकलांग होते हैं। तो उस हिरोशिमा और नागासाकी में एटम बम फेंकने का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आज भी देखा जाता है। तो ये यहाँ पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड हो जाता है, हिटलर हार जाता है, जर्मनी फिर हार जाती है। तो ये आपका पूरा चैप्टर इसी पर बेस्ड था, इन्हीं क्वेश्चंस में हमने पूरा चैप्टर भी समझ लिया। आई होप आपको अच्छे से समझ भी आ गया होगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching you, bye bye guys.